हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर। मैं हूं दिव्या वर्मा और आज आप लोग हमारे साथ जुड़कर पढ़ने वाले हैं सूरदास जी का जीवन परिचय। तो सूरदास जी का जीवन परिचय यहाँ पर कुछ बिंदु दिए हुए हैं जिनके माध्यम से हम लोग पढ़ेंगे। तो पहला पॉइंट है यहाँ पर जन्म, ठीक है। सबसे पहले इनके जन्म के बारे में पढ़ेंगे, फिर उसके पश्चात उनकी शिक्षा के बारे में, फिर कौन-कौन सी उनकी रचनाएं हैं, फिर उनकी भाषा शैली के बारे में जानेंगे और उनकी मृत्यु कब हुई, कहाँ हुई, ठीक है, उसके बारे में जानेंगे। फिर लास्ट में हम लोग पढ़ेंगे सूरदास जी की काव्यगत विशेषताओं के बारे में, ठीक है। तो चलिए टाइम को वेस्ट किए बिना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपके पेपर में कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे पहला प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है, सूरदास के जीवन पर प्रकाश डालते हुए उनकी काव्यगत विशेषताओं का वर्णन कीजिए, अथवा महाकवि सूरदास का जीवन परिचय देते हुए उनके साहित्यिक योगदान का वर्णन करें। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग सूरदास से संबंधित जो मुख्य बिंदु हैं उन्हें एक बार जान लेते हैं, ठीक है। तो इनका जन्म 1478 में हुआ था। जन्म स्थान रुनकता, माता का नाम जमुना दास, पिता पंडित रामदास और पत्नी का नाम रत्नावली था। गुरु वल्लभाचार्य और भाषा इनकी ब्रज थी, ठीक है। मृत्यु 1583 ईस्वी। काव्यधारा कृष्णाश्रयी, जो सूरदास हैं वो कृष्णाश्रयी काव्यधारा के कवि थे। इनकी रचनाएं हैं जिन्हें आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इनकी रचनाएं हैं सूरसागर, साहित्य लहरी, सूर सारावली, सूर पचीसी, नल दमयंती, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब हम लोग इनके बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। सूरदास हिंदी के bhktikaal के महान कवि थे। हिंदी साहित्य में भगवान श्री कृष्ण के अनन्य उपासक और ब्रजभाषा के श्रेष्ठ कवि महात्मा सूरदास हिंदी साहित्य के सूर माने जाते हैं। संपूर्ण विश्व को अपने कार्य से रोशन करने वाले महान कवि सूरदास का जन्म 1478 ईस्वी में रुनकता नामक गांव में हुआ था। सूरदास जी पर लिखी गई हिंदी साहित्य की एक पुस्तक भाव प्रकाश में सूरदास जी का जन्म सीही नामक गांव में हुआ बताया जाता है, ठीक है। देखिए इनके जन्म से संबंधित विद्वानों के अलग-अलग मतभेद हैं, ठीक है। कोई कुछ बताता है और कोई कुछ। तो कुछ विद्वानों का मानना है कि इनका जन्म रुनकता नामक गांव में हुआ था, जबकि इनके जीवन पर एक पुस्तक लिखी गई है जिसका नाम क्या है, भाव प्रकाश, ठीक है। तो भाव प्रकाश पुस्तक में इनका जन्म सीही नामक गांव में बताया जाता है, ठीक है। आगे देखिए, इनके पिता का नाम पंडित रामदास जो कि सारस्वत ब्राह्मण थे और इनकी माता का नाम जमुना दास था। सूरदास जी को पुराणों और उपनिषदों का विशेष ज्ञान था।
सूरदास जी के जन्म से अंधे होने के संबंध में भी लोगों के बीच अनेकों तरह की भ्रांतियां फैली हुई हैं। कुछ लोग मानते हैं कि सूरदास बचपन से ही अंधे थे, तो कुछ का मानना है कि सूरदास जी किसी दुर्घटना के बाद अंधे हुए होंगे, क्योंकि सूरदास जी की कुछ रचनाओं में जिस तरह की कल्पना शक्ति मिलती है वह कोई जन्म से अंधा व्यक्ति कर ही नहीं सकता। देखिए यहाँ पर सूरदास के अंधे होने से संबंधित बहुत सारे मतभेद हैं। कुछ विद्वान मानते हैं कि सूरदास जी जन्म से अंधे थे, जबकि कुछ मानते हैं कि सूरदास जी जन्म से अंधे नहीं थे। ठीक है, बाद में किसी दुर्घटनावश इनकी आंखों की रोशनी चली गई होगी। ठीक है, क्योंकि जिस प्रकार से सूरदास जी ने श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किया है वह कोई अंधा व्यक्ति कर ही नहीं सकता। ठीक है, ऐसा माना गया है। सूरदास जी के अंधे होने के विषय में कुछ प्रसिद्ध कवियों ने अपने विचार भी लिखे हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, प्रसिद्ध कवि श्याम सुंदर दास जी ने कहा है, सूर वास्तव में जन्मांध नहीं थे, क्योंकि श्रृंगार तथा रंग रूपादि का जो वर्णन उन्होंने किया है वैसा कोई जन्मांध नहीं कर सकता। ठीक है, श्याम सुंदर दास जी क्या कहते हैं, जो सूरदास हैं वो जन्म से अंधे नहीं थे। ठीक है, क्योंकि जिस प्रकार से इन्होंने श्रृंगार, रूप, रंग आदि का वर्णन किया है, इस प्रकार का वर्णन कोई जन्म से अंधा व्यक्ति कर ही नहीं सकता। ठीक है, चलिए आगे देखिए, अब पढ़ते हैं हम लोग सूरदास की शिक्षा के बारे में। अपने परिवार से विरक्त होने के पश्चात सूरदास जी दीनता के पद गाया करते थे। तभी सूरदास के मुख से भक्ति का एक पद सुनकर श्री वल्लभाचार्य ने इन्हें अपना शिष्य बना लिया। इसके बाद वह कृष्ण भगवान का स्मरण और उनकी लीलाओं का वर्णन करने लगे। साथ ही वह आचार्य वल्लभाचार्य के साथ मथुरा के गऊ घाट पर स्थित श्रीनाथ जी के मंदिर में भजन कीर्तन किया करते थे। कवि सूरदास वल्लभाचार्य के प्रमुख शिष्यों में से एक थे और यह अष्टछाप कवियों में भी सर्वश्रेष्ठ स्थान रखते थे। आगे देखिए, इनकी कुछ रचनाएं हैं। पहली रचना इनकी है सूरसागर। अब सूरसागर के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। सूरसागर को महान कवि सूरदास की सबसे प्रचलित रचना माना गया है। इतिहासकारों के अनुसार सूरसागर में लगभग एक लाख से अधिक पद एवं छंद संग्रहित थे। सूरसागर को सूरदास जी ने ब्रजभाषा में लिखा है। नेक्स्ट इनकी बुक है सूरसारावली। सूरदास जी का यह ग्रंथ मथुरा में खेली जाने वाली प्रसिद्ध लठमार होली के गीतों का संग्रह रूप है। सूरसारावली ग्रंथ में वृहद होली देखने को मिलती है।
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सूर सारावली में कुछ 1107 छंद हैं, ठीक है। सूर सारावली में कितने छंद हैं? 1107 में। और सूर सारावली में क्या है? तो मथुरा में खेली जाने वाली लठमार जो होली है उनके गीतों का संग्रह सूरसागर में मिलता है। आगे देखिए, नेक्स्ट है साहित्य लहरी। साहित्य लहरी हिंदी साहित्य के श्रृंगार रस पर आधारित ग्रंथ है, जिसमें सूरदास ने अपने गुरु वल्लभाचार्य और कृष्ण भक्ति का वर्णन किया है। नेक्स्ट है नल दमयंती। सूरदास जी की इस रचना में महाभारत के नल और दमयंती की कहानी के बारे में बताया गया है। सूरदास जी अपनी इस रचना में श्री कृष्ण और युधिष्ठिर के उस वार्तालाप का वर्णन करते हैं जब युधिष्ठिर अपनी पत्नी समेत राजपाट और सब कुछ जुए में हार जाते हैं, ठीक है। तो ये इनकी पुस्तकें होगी, इनके बारे में भी आप लोगों ने पढ़ लिया है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। सूरदास जी ने भगवान श्री कृष्ण की भक्ति कर बहुत ही खूबसूरती से उनकी लीलाओं का व्याख्यान किया, जिसके लिए उन्होंने श्रृंगार, शांत और वात्सल्य तीनों ही रसों को अपनाया है। इनके काव्य में भावपद और कला पक्ष दोनों ही समान अवस्था में मिलते हैं, इसलिए इन्हें सगुण कृष्ण भक्ति शाखा का प्रतिनिधि कवि कहा जाता है, ठीक है। क्लियर हुआ? आगे देखते हैं। अब पढ़ते हैं इनकी भाषा शैली के बारे में। सूरदास जी ने अपनी काव्यगत रचनाओं में मुक्तक शैली का प्रयोग किया है, साथ ही उन्होंने अपनी रचना में ब्रज भाषा का प्रयोग किया है, ठीक है। सूरदास की भाषा कौन सी थी? तो ब्रज भाषा थी, ठीक है। इनके सभी पद गेय हैं और उनमें माधुर्य और वात्सल्य गुण की प्रधानता है। आगे देखिए, सूरदास जी की मृत्यु कब हुई थी, चलिए देखते हैं। सूरदास जी की मृत्यु के बारे में अनेक विद्वानों के मतभेद हैं, लेकिन जिस मत पर अधिकतर विद्वानों की सहमति है वह यह है कि सूरदास जी की मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में गोवर्धन स्थान के पास पारसौली नामक ग्राम में हुई थी। सूरदास जी जिस स्थान पर अपना देहावसान किया था वहाँ लोगों के द्वारा सूरश्याम मंदिर, जिसे सूरकुटी भी कहते हैं, की स्थापना की गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब सूरदास जी की जो काव्यगत विशेषताएं हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। तो पहला पॉइंट है यहाँ पर, सूरदास जी ने अपनी रचनाओं में भक्ति रस के श्रृंगार, भक्ति रस के साथ श्रृंगार रस का भी उपयोग किया है, ठीक है। इन दोनों में वर्णित छंद और पद अत्यंत ही दुर्लभ हैं। सूरदास की रचनाओं में जगह-जगह कूट छंद पदों का उपयोग हुआ है। सूरदास जी के द्वारा रचित विनय पद तुलसीदास जी के द्वारा प्रेरित लगते हैं। आगे देखिए, सूरदास जी ने अपनी रचनाओं में भावानुकूल शब्द चयन, सार्थक अलंकार, भाषा की सजीवता आदि को बहुत ही अच्छे ढंग से निरूपित किया है। सूरदास जी ने अपनी कविताओं और दोहों में श्री कृष्ण जी और माता यशोदा के शील शीतल गुणों को बहुत ही अच्छी तरीके से चित्रित किया है। सूरदास जी ने अपनी अधिकतर रचनाओं में श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का ही वर्णन किया है। ठीक है, तो ये उनकी हो गई काव्यगत विशेषताएं। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस यहीं तक। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार की अन्य वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।